Hey everyone, welcome back to my cooking blog. तो आज का खाना एकदम चटकारेदार और एकदम रेस्टोरेंट वाला होने वाला है, क्योंकि आज मुझे ना बहुत ज़्यादा मन कर रहा था बाहर खाना खाने जाने का, लेकिन मौसम इस तरह से है कि हम बाहर जा नहीं सकते और फिर जॉब जॉब से वापस आओ तो टाइम बचता नहीं, क्योंकि छः बज जाते हैं वहाँ से आते आते। इसलिए मैं क्या कर रही हूँ कि मैं रेस्टोरेंट ही घर में ला रही हूँ मतलब रेस्टोरेंट वाला घर खाना घर पे बना रही हूँ। तो मैं आज बना रही हूँ chilli paneer और साथ में चाउमीन, जो कि एकदम तीखी तीखी बनने वाली है। तो सबसे पहले यहाँ पर मैंने पनीर को क्यूब शेप में कट कर लिया है और उसमें मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा हल्दी, नमक और थोड़ा सा कॉर्नफ्लोर और साथ में थोड़ा सा अदरक लहसुन का पेस्ट डाल के इसको धीरे धीरे टॉस करना है। हाथ बिल्कुल नहीं लगाएँ आप इसमें। आ, कुछ लोग हड़बड़ी में बिल्कुल लगा देते हैं तो पनीर जो होती है काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट होती है, जिसके कारण वो फिर टूट जाती है। इसलिए आप इसमें बिल्कुल भी हाथ नहीं लगाएँ, धीरे धीरे हल्के हाथों से इसको टॉस करें और कॉर्नफ्लोर इसमें बीच बीच में थोड़ा थोड़ा करके डालें। तो क्या होगा ना कि अच्छे से वो उसकी कोटिंग हो जाएगी। तो इसकी अच्छे से कोटिंग करने के बाद इसको रख देंगे साइड में। अब फिर chilli paneer बनाने की बाकी की प्रिपरेशन करेंगे इसमें। तो यहाँ पर मैं कट कर रही हूँ प्याज। प्याज को मैं एकदम रफली चॉप कर रही हूँ। इसकी सेल्स निकाल लूँगी और इसकी सेल्स निकालने के बाद बीज का जो पार्ट होता है ना, उसको आप अलग कर लें। इसमें chilli paneer में यूज़ ना करें, क्योंकि इसमें बड़े बड़े क्रंची क्रंची जो आ, वो होती हैं ना सेल्स, वो ज़्यादा अच्छी दिखती हैं देखने में। तो यहाँ पे मैं बीच वाला जो छोटा छोटा पार्ट है उसको अलग करके रख ले रही हूँ, तो उसको मैं किसी और सब्ज़ी वगैरह में यूज़ कर लूँगी। तो यहाँ पर मैं एक बड़े साइज़ का शिमला मिर्च लिया है मैंने, इसको मैं आधा यूज़ करूँगी chilli paneer में और आधा यूज़ करूँगी मैं चाउमीन में। सब लोग chilli paneer के साथ ज़्यादातर फ्राइड राइस वगैरह खाना पसंद करते हैं, लेकिन मुझे ना chilli paneer के साथ चाउमीन खाना बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। आ, क्योंकि chilli paneer का भी जो टेस्ट होता है ना, उसमें जो क्रंची क्रंची वेजिटेबल्स रहती हैं और ऐसे ही क्रंची क्रंची वेजिटेबल्स हमें चाउमीन में भी मिलती हैं। इसी कारण से मुझे इन दोनों का कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा लगता है। मैं बाहर भी यही खाना पसंद करती हूँ। तो ज़्यादातर मैं इसे घर पर ही बनाती हूँ, लेकिन कभी-कभी अगर बाहर जाना होता है तो मैं इन दोनों के कॉम्बिनेशन में, मतलब इन दोनों को साथ में खाती हूँ। और यहाँ पर मैंने बहुत सारी लहसुन कट कर ली है, गार्लिक यानी कि एकदम बारीक बारीक। तो इन दोनों रेसिपी में लहसुन तो लगता ही है। और यहाँ पर मैंने चार, मेरे पास वो नहीं थी कश्मीरी मिर्च जो कम तीखी रहती है, तो यहाँ पर मैंने तीखी वाली ही लाल मिर्च भिगो के रख दी थी।
अभी ना इसको हाँ, ये अच्छे से फूल गई है तो इसमें मैं कोई कलर यूज़ नहीं कर रही हूँ। इसको थोड़ा सा पीस लेंगे। जब तक उसको पीस के मैं फिर दिखाती हूँ, तब तक मैं इसको पहले यहाँ पर पनीर को फ्राई कर लेती हूँ। पनीर को मैं कभी भी डीप फ्राई नहीं करती, ऐसे ही मैं क्या करती हूँ कि सेलो फ्राई करती हूँ। एक बड़े चम्मच मैंने इसमें सरसों का तेल डाला है। अब एक एक करके सारे पनीर इसमें डाल देंगे और धीरे धीरे हल्के हाथों से चलाते हुए इनको फ्राई कर लेंगे, अलटते पलटते हुए एकदम गोल्डन होने तक। और इसके बाद जब ये अच्छी तरह से फ्राई हो जाएँगे ना तो मैं इनको चम्मच की हेल्प से निकाल लूँगी। आप देख सकते हैं इसमें बिल्कुल भी तेल का यूज़ नहीं हुआ है। जितना तेल मैंने डाला था उसका दस परसेंट ही यूज़ हुआ है, बाकी का पूरा तेल बचा हुआ है। तो यहाँ पर पनीर फ्राई हो चुके हैं और इनको भी अब साइड में रख देंगे निकालने के बाद। और इसमें अभी तेल जो है तो काफ़ी ज़्यादा बचा हुआ है, तो ये तेल थोड़ा सा मैं कम कर देती हूँ। और इसके बाद मैं इसी में फ्राई करूँगी chilli paneer को। आपके पास अगर वो वाली बोक हो, चाइनीज़ वोक जो होती है ना कढ़ाई जिसमें चाउमीन वगैरह बनाते हैं, तो आप उसमें बना लें। मेरे पास वो अवेलेबल नहीं है, इसलिए मैं इसको पैन में ही बना रही हूँ। आप चाहें तो कढ़ाई में भी बना सकते हैं। तो यहाँ पर ढेर सारी लहसुन जो कट करके रखी थी मैंने मैंने उसको फ्राई कर दिया है। अब जैसे ही वो थोड़ा गोल्डन हुई, मैंने इसमें जो प्याज की सेल्स निकाली थी ना अनियन की, उसको फ्राई कर दिया है। लगभग आधा मिनट तक इसको तलने के बाद और शिमला मिर्च के पीसेस इसमें डाल दिए हैं। अगर आपके पास कई कलर के शिमला मिर्च रेड येलो अवेलेबल हों तो आप उनको भी इसमें ऐड कर सकते हैं। इनको ज़्यादा पकाना नहीं है, थोड़ा थोड़ा ऐसे ही मतलब सौटे कर लेना है। और इसके बाद ये देखिए मैंने यहाँ पर चिल्ली को पीस लिया है। तो और जिसमें हम मैंने पनीर को टॉस किया था ना कॉर्नफ्लोर के साथ, नमक, हल्दी वगैरह के साथ, उसमें एक चम्मच कॉर्नफ्लोर डाल करके पानी मिलाकर उसकी स्लरी बना लेंगे। एकदम इसमें कोई लंग्स नहीं होने चाहिए, अच्छी तरह से इसको मिक्स कर लेना है। और इसको मिक्स करने के बाद हम इसको इसमें डालेंगे। तो अभी इसमें थोड़े से लंग्स दिख रहे हैं, थोड़ा सा और मिक्स करने की ज़रूरत है। और इधर थोड़ा सा इसको भी चलाते जाएँगे। और आप यहाँ पर मीडियम फ्लेम कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो मैंने मिर्ची पीसी थी ना, उसको मैंने डेढ़ चम्मच के करीब इसमें डाल दिया है, क्योंकि ज़्यादा तीखा खाना हमें पसंद नहीं है। घर में बच्चा भी है तो वो तीखा खाना खाता नहीं है ज़्यादा।
तो आप अपने अकॉर्डिंग तीखा बना सकते हैं, जितना तीखा डालना चाहें डाल सकते हैं। अब यहाँ पर मैं डाल रही हूँ टमाटो केचप। तो यहाँ पर मैंने दो चम्मच के करीब टमाटो केचप का यूज़ किया है और साथ में एक चम्मच डाला है चिल्ली सॉस और चिल्ली सॉस से थोड़ा कम मैंने इसमें सोया सॉस का यूज़ किया है। आपके पास जो भी सॉस अवेलेबल हो, जैसा भी आपको फ्लेवर पसंद हो, आप अपने अकॉर्डिंग बना सकते हैं। अब इन सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे एक बार थोड़ा सा और इसके बाद हम इसमें डालेंगे कॉर्नफ्लोर की स्लरी। और इसके बाद जैसे ही कॉर्नफ्लोर की स्लरी स्लरी डालेंगे ना तो इस, इसको जल्दी जल्दी से मिक्स करेंगे। और मिक्स करने के बाद ना ये गाढ़ा होने लगता है तो इसमें थोड़ा सा पानी भी ऐड कर देंगे। और पानी ऐड करने के बाद इसको बॉईल आने तक चलाते रहेंगे। और ज़्यादा इसको पकाना नहीं है, क्योंकि अगर हम इसको ज़्यादा पका देंगे ना तो प्याज और शिमला मिर्च जो है एकदम सौगी हो जाते हैं मतलब सॉफ्ट हो जाते हैं। और इसके बाद इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग थोड़ा सा नमक डाल दीजिए और जैसे ही उबाला है आप इसमें पनीर ऐड कर दीजिए। और अगर ज़्यादा पका देंगे ना तो इसमें जो क्रंची टेस्ट रहता है वो टेस्ट रह नहीं जाता, इसलिए इसको ज़्यादा पकाना नहीं है, थोड़ा सा ही पकाएंगे। और chilli paneer आपको ड्राई पसंद है तो आप इसमें ज़्यादा पानी यूज़ ना करें। अगर आपको ग्रेवी वाली पसंद है तो आप ग्रेवी के जैसा इसमें अपने अकॉर्डिंग ग्रेवी इसमें रख सकते हैं। इसके बाद इसको निकाल करके दूसरे बर्तन में पलट लीजिए। और अब मैं यहाँ पर बना रही हूँ चाउमीन। तो चाउमीन के लिए मैंने पानी पहले से उबलने के लिए रख दिया था। इसके बाद जब उसमें बॉयल आने लगा तो मैंने उसमें डाल दिए दो पैकेट चाउमीन के। और मैं तोड़ करके चाउमीन को यूज़ नहीं कर रही हूँ, मैं डायरेक्ट ऐसे ही डाल रही हूँ, क्योंकि बड़े बड़े चाउमीन खाना राम को पसंद है, इसलिए मैं इसको तोड़ कर नहीं डाल रही हूँ। और इसमें थोड़ा सा सरसों का तेल और थोड़ा सा नमक डाला है मैंने, और इसको एट्टी नाइन्टी परसेंट तक पका लेंगे। और जब तक ये पक रहा है ना, तब तक हम सब्ज़ी चॉप कर लेते हैं। और एक बात का और ध्यान रखें कि जब भी आप चाउमीन, पास्ता वगैरह बॉईल कर रहे हो तो उसमें पानी एक्स्ट्रा ही डालें। कभी कभी ऐसा होता है कि थोड़ा सा पानी डालकर हम रख देते हैं, जिसके कारण वो बर्तन में चिपकने लगता है। तो यहाँ पर मैं थोड़ा सा आज बीट रूट का भी यूज़ कर रही हूँ इसमें। तो बीट रूट को मैंने कट कर लिया है और उसी नाइफ़ में मैंने वो कट कर रही हूँ मैं कैबेज यानी कि पत्ता गोभी। तो पत्ता गोभी में उसका थोड़ा सा कलर लग गया था, तो पत्ता गोभी का एक छोटा सा टुकड़ा मैं इसमें डाल रही हूँ, जिसके लंबे लंबे पीसेस मैं कट कर रही हूँ। और एक प्याज का मैंने यूज़ किया है इसमें, छोटा सा गाजर है, ये आधा शिमला मिर्च है। इन सबको लंबे लंबे साइज़ में ऐसे ही कट कर लेंगे एकदम नॉर्मल तरीके से, जैसे हम चाउमीन में डालते हैं।
तो पत्ता गोभी कट के रेडी हो चुकी है, इसको कर देते हैं साइड। अब कट करेंगे हम इसमें शिमला मिर्च। तो शिमला मिर्च को ऐसे पतला पतला और लंबा लंबा जुलियन काट लेंगे। तो कट करके इसको भी साइड कर देंगे। और जो मेरा गाजर था ना, वो बहुत ही ज़्यादा पतला लग रहा था। तो इस गाजर को क्या करेंगे ना कि एकदम लंबे लंबे शेप में कट कर लेंगे। अगर गाजर मोटा होता है तो पहले उसके तिरछे स्लाइसेस काट लें। इसके बाद उन स्लाइसेस को दो चार स्लाइसेस एक साथ एक के ऊपर एक रख के कट करें तो पतले पतले अच्छे शेप से चाउमीन के अकॉर्डिंग कट के मिल जाते हैं। मेरे पतले गाजर से भी मैंने अच्छे से कट कर लिया, प्याज भी कट कर लिया। और मिर्ची को मैं ना थोड़ा सा अलग तरीके से कट कर रही हूँ यहाँ पर। प्याज भी बिल्कुल नॉर्मल तरीके से मैंने कट किया था, उसका ऊपर का जो जड़ वाला भाग होता है ना, उसको एकदम अलग कर दिया मैंने, उसको यूज़ नहीं किया है क्योंकि वो नुकसान भी करता है और वो जल्दी से पकता भी नहीं है। तो मिर्च को मैंने थोड़ा सा तिरछा तिरछा यहाँ पर कट कर दिया है। इस तरह की डिज़ाइन मिर्च की कटी हुई मुझे बहुत अच्छी लगती है देखने में। तो इस तरह से मैंने मिर्च को काट लिया। दो मिर्च का यूज़ किया है मैंने, ज़्यादा तीखा मैं नहीं बनाऊँगी क्योंकि ऑलरेडी चिल्ली chilli paneer ऑलरेडी बहुत तीखा हो चुका है। तो यहाँ पर मैंने छान दी है चाउमीन को। अब चाउमीन में ना थोड़ा सा ऑयल डाल देंगे और अच्छी तरह से चम्मच से मिला देंगे ताकि ये आपस में चिपके नहीं। अगर ये आपस में चिपक जाएगी ना तो फिर चाउमीन अच्छी तरह से खिली खिली नहीं बनेगी। अगर ये ज़्यादा गर्म है तो फिर आप चम्मच की हेल्प से ही इसको, इसमें तेल की कोटिंग करें, नहीं तो हाथ जलने का भी डर रहता है। तो इसमें मैं थोड़ा थोड़ा ऊपर से चम्मच से ही मिक्स कर रही हूँ ताकि हाथ जले नहीं। और अगर ठंडा हो जाए, इसमें एक और ऑप्शन है कि अगर आप इसको ठंडे पानी में डाल दें मतलब चाउमीन को छानने के बाद इसमें इसे ठंडे पानी से धो दिया जाए, फ्रिज के पानी से, बर्फ़ के पानी से, तब भी ये आपस में फिर नहीं चिपकती है। अब मैंने चढ़ा दी है एक कढ़ाई, अब इसमें बनाएँगे चाउमीन। तो डाल दिया मैंने ऑयल, इसके बाद मैंने फ्राई की हरी मिर्च, प्याज। आप इसमें स्प्रिंग अनियन का भी यूज़ कर सकते हैं, वो भी काफ़ी ज़्यादा टेस्टी लगता है। अब बाकी की सब्ज़ियाँ कटी हुई इसमें मैंने डाल दी हैं। मुझे ऐसा लग रहा था कि शायद बीट रूट अच्छी तरह से कटा नहीं है तो अलग अलग नहीं हो रहा था, लेकिन वो कट चुका था अलग अलग भी हो गया था, लेकिन थोड़े टाइम के बाद। और इसको थोड़ा सा पकाना नहीं है, थोड़ा सा बस ऐसे ही भून करके नमक डालेंगे, थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर डालेंगे। अदरक लहसुन का पेस्ट भी इसमें आप डाल सकते हैं, मैंने डाला, लेकिन उस टाइम पे मेरी वीडियो ऑफ़ थी तो दिखी नहीं। और इसके बाद इन सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद आप इसमें डाल दीजिए चाउमीन। देखिए सारी चाउमीन बिल्कुल खिली खिली है, एक भी आपस में चिपकी नहीं है। अब इसको सब्जियों के साथ इसको मिक्स करेंगे। तो यहाँ पर ज़रूरत है हमें फॉक की तो फॉक की हेल्प से ही ये मिक्स हो पाएगा। तो ये वाला चम्मच मैं साइड कर दूँगी और इसमें डाल रही हूँ मैं अभी सॉस। तो दो चम्मच के करीब मैंने टमाटो केचप, एक चम्मच मैंने चिल्ली सॉस और आधा चम्मच के करीब मैंने डाल दिया है इसमें सोया सॉस। और आप इसमें विनेगर का भी यूज़ कर सकते हैं अच्छी तरह से इसको मिक्स करते हुए और इसमें सारे सॉसेस की कोटिंग कर लेंगे। इसको सॉस के साथ कोट करने में थोड़ा सा टाइम तो लग ही जाता है। तो इस तरह से इसको धीरे धीरे से कोट कोट करते रहें चला चला करके तो ये कोट हो जाता है और अच्छी तरह से सारे सॉसेस इसमें मिक्स हो गए थे। लेकिन मुझे इसका कलर अभी भी डाउन लग रहा था तो मुझे लगा थोड़ा सा मैं इसमें और सोया सॉस मिला देती हूँ। और मेरे घर में जो छोटा बच्चा है उसको टमाटो केचप का फ्लेवर बहुत ज़्यादा पसंद है। उसको क्या सभी बच्चों को पसंद रहता है तो मैंने थोड़ा सा टमाटो केचप भी इसमें डाल दिया है। अगर आप डालना चाहें तो डाल सकते हैं या फिर अपने अकॉर्डिंग जितना सॉस यूज़ करना चाहें उतना ही यूज़ कीजिए। तो इस तरह से सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। हरा धनिया डालना चाहें तो आप वो भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पर चाउमीन बन के रेडी हो चुकी है, बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल। और चिल्ली पनीर तो पहले से ही रेडी था तो अब चलिए लगा लेते हैं प्लेट। तो सबसे पहले मैं डाल रही हूँ प्लेट में चाउमीन। तो यहाँ पर मैंने डाल दिया है चाउमीन और चाउमीन को <laughs> सर्व करना थोड़ा सा कठिन काम होता है। तो इसको मैं स्पैचुला के हेल्प से डाल रही हूँ। और यहाँ पर उसके ऊपर मैंने डाल दिया है chilli paneer और इसके बाद ये नाश्ता रेडी है। तो चलिए अब टेस्ट करवाते हैं राम को कि उसको इसका टेस्ट कैसा लगा। तो ये लेके चल पड़ी हूँ मैं उसके पास और अभी वो कर रहा था पढ़ाई क्योंकि कल उसका प्रोजेक्ट का एग्ज़ाम है तो अब उसको टेस्ट करवाती हूँ। तो ये फ़र्स्ट बाइट इसको चाउमीन वगैरह नुकसान करता है, फिर भी वो खाता है। सो मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में।